हेलो नमस्कार दोस्तों, अभी भी मिली मौसम विभाग की जानकारी के अनुसार प्रयागराज बांदा समेत 10 जिलों में आज बारिश की संभावना है। सुबह और रात तक ही सिमटी ठंड। जी हाँ दोस्तों, अब यूपी में बहुत तेजी से तापमान बढ़ गया है। अब सर्दी केवल सुबह और शाम और रात में रह गई है और दिन के और रात के तापमान में अभी काफ़ी अंतर आ चुका है, पर जल्दी पारा बढ़ने वाला है। ऐसा इसलिए क्योंकि दोस्तों एक नया पश्चिमी विक्षोभ आने वाला, जिसकी वजह से अब फिर से दोस्तों मौसम में परिवर्तन देखने को मिलेगा पूरे उत्तर प्रदेश में, जिसकी वजह से कई जिलों के अंदर अच्छी खासी यहाँ पे तापमान में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। धीरे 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 अब तापमान में बढ़ोतरी होगी, जिससे सर्दी और कम होगी। दो दिन पहले पूर्व जहाँ हवा की गति 15 से 20 किलोमीटर थी, वहीं दोस्तों कल हवा की गति 6 से 11 किलोमीटर तक पहुंच गई है। तो किन किन जिलों के अंदर ऐसा मौसम परिवर्तन होगा, किन किन जिलों के अंदर नहीं, रात दिन के बारे में कहाँ पर ज्यादा अंतर आया है, तो किन किन जिलों के अंदर बारिश के आसार है, पूरी पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले आपको एक छोटा सा काम करना होगा, जल्दी से आपको इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब करने के बाद जो पास में घंटी, इसको दबाकर इस ऑल पर जरूर से क्लिक कर देना। इतना करने के बाद नीचे कमेंट में जाना और यहाँ पर अपने जिले और अपने गाँव का नाम जरूर से लिख देना, ताकि आपके गाँव में और आपके जिले में जब भी बारिश संबंधी, मौसम संबंधी कुछ भी जानकारी हो तो उन सब की जानकारी मैं आप तक आसानी से पहुंचा पाऊं। तो अब बात कर लेते हैं भी है उत्तर प्रदेश के सभी जिलों के मौसम की जानकारी की। उत्तर प्रदेश में आज से लेकर दोस्तों अगले तीन दिन तक बारिश का पूर्व अनुमान लखनऊ मौसम केंद्र ने जारी किया है। लखनऊ मौसम केंद्र के मुताबिक दोस्तों आज, कल और परसों उत्तर प्रदेश में बारिश होगी। मौसम मौसम आज शाम से बिगड़ेगा और दोस्तों आने वाले तीन दिनों तक इसी तरह रहेगा। लखनऊ मौसम केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक मोहम्मद दानिश ने बताया कि अभी तक पूरे प्रदेश में पश्चिमी हवाएं चल रही थी, लेकिन अब पूरी हवाएं चलेगी। इससे मध्य प्रदेश से सटे हुए जिले में बारिश हो सकती है, जैसे आगरा, इटावा, जालौन, झांसी, महोबा, बांदा, ललितपुर, चित्रकूट, प्रयागराज, मिर्जापुर और सोनभद्र जैसे जिले जो मध्य प्रदेश की सीमा से सटे हैं, यहाँ पे हल्की बारिश का पूर्वानुमान है। बात करें उत्तर प्रदेश की तो राजधानी लखनऊ की तरह यहाँ पर बादलों की आवाजाही रहेगी। उन्होंने बताया कि बाकी सभी जिलों में धूप भी रहने का पूर्व अनुमान है। वहीं मौसम वैज्ञानिक मोहम्मद दानिश ने बताया कि अब रात में ठंड का असर कम होने वाला है और बारिश का सिलसिला थमने के बाद रात में होने वाली ठंड में भी कमी आएगी। अधिकतम और न्यूनतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की बढ़ोतरी होगी और आने वाले वक्त में मौसम लगभग साफ रहने का पूर्व अनुमान है। वहीं लखनऊ मौसम केंद्र की ओर से जारी की, की गई सूचना के अनुसार लखनऊ का अधिकतम तापमान 25 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस रहेगा। वहीं बाराबंकी, हरदोई, कानपुर शहर, कानपुर देहात, लखीमपुर खीरी, गोरखपुर, वाराणसी समेत बलिया, बुर्ज, बहराइच व प्रयागराज का न्यूनतम तापमान 8 डिग्री से लेकर 9 डिग्री सेल्सियस के बीच रहेगा।
जबकि इन जिलों का अधिकतम तापमान 23 डिग्री से लेकर 25 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का पूर्व अनुमान है। फतेहपुर, बांदा, सुल्ताननगर, फैजाबाद, फुर्सतगंज, गाजीपुर और फतेहगढ़, बस्ती, झांसी, उरई, हमीरपुर में न्यूनतम तापमान 8 डिग्री सेल्सियस से लेकर 9 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का पूर्वानुमान है। वहीं अधिकतम तापमान 22 डिग्री से लेकर 25 डिग्री सेल्सियस के बीच रहने की संभावना है। वहीं बरेली, शाहजहांपुर, नजीबाबाद, मुरादाबाद, मुजफ्फरनगर, मेरठ, आगरा, अलीगढ़ और बुलंदशहर समेत इटावा में न्यूनतम तापमान 12 से 13 डिग्री सेल्सियस, जबकि अधिकतम तापमान 24 से 26 डिग्री सेल्सियस के बीच रह सकता है। वहीं नोएडा और गाजियाबाद का मौसम की बात करें तो आजमगढ़, नोएडा, गाजियाबाद, हापुड़, सहारनपुर, बाराबंकी, कन्नौज, हरदोई जैसे जिलों में अधिकतम तापमान तेईस से पच्चीस डिग्री सेल्सियस के बीच रहने का पूर्वानुमान है, जबकि न्यूनतम तापमान ग्यारह से बारह डिग्री सेल्सियस के बीच रह सकता है। वहीं उत्तर प्रदेश के ज़्यादातर जिलों में अधिकतम और तापमान में वृद्धि हुई है कल। वहीं दिन के तापमान आसमान साफ रहा, तेज धूप खिलने से दिन के होने वाली ठंड का असर काफ़ी कम हुआ है। सुबह शाम ठंडी हवाएं भी चली। मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार यहाँ पे दोस्तों आज से लेकर चार दिनों तक उत्तर प्रदेश के कुछ इलाकों में बूंदाबांदी के साथ हल्की बारिश होने के आसार है और इसके बाद फिर से मौसम शुष्क होगा। अधिकतम और न्यूनतम तापमान में वृद्धि दर्ज की जाएगी। पिछले 24 घंटों में संपूर्ण उत्तर प्रदेश में मौसम शुष्क बना रहा, कहीं भी बारिश नहीं हुई और न्यूनतम तापमान के कुछ इलाकों में सामान्य से काफी कम रहे। अयोध्या में सबसे अधिक ठंड रही, यहाँ का न्यूनतम तापमान पाँच डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया है। वहीं राजधानी लखनऊ में दोस्तों कल मौसम शुष्क रहा और सुबह शाम ठंडी हवाएं चल रही थी। दिन में आसमान साफ रहा, धूप खिली, ठंडी हवाएं चलने से सुबह और शाम के समय ठंड बरकरार रहा है। वहीं दिन में धूप निकल से निकलने से मौसम सुहाना बना हुआ है। अधिकतम तापमान छब्बीस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया जो सामान्य है और न्यूनतम तापमान आठ डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया जो सामान्य से दो डिग्री कम है। मौसम विभाग मौसम विज्ञान विभाग के अनुसार दोस्तों आज सुबह से ही हल्की धुंध छाई रही। वहीं दिन में आसमान आज साफ रहेगा, धूप खिलेगी और अधिकतम तापमान बाईस व न्यूनतम तापमान आठ डिग्री रहने की संभावना है। वहीं कानपुर नगर में आज अधिकतम तापमान की बात करें तो न्यूनतम तापमान आज पाँच डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया, जो सामान्य से छः डिग्री कम है। अधिकतम तापमान चौबीस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया, जो सामान्य से चार डिग्री सेल्सियस कम है। वहीं गोरखपुर के अंदर आज न्यूनतम तापमान आठ डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया, जो सामान्य से तीन डिग्री सेल्सियस कम है। वहीं अधिकतम तापमान छब्बीस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया, जो सामान्य है। वहीं वाराणसी वाराणसी में भी न्यूनतम तापमान आठ डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया, जो सामान्य से तीन डिग्री सेल्सियस कम है। वहीं अधिकतम तापमान छब्बीस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया, जो सामान्य है।
प्रयागराज की बात करें तो प्रयागराज में आज न्यूनतम तापमान 9 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया, जो सामान्य से 3 डिग्री कम है। वहीं अधिकतम तापमान 25 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया, जो सामान्य से 1 डिग्री कम है। मेरठ की बात करें तो मेरठ का आज न्यूनतम तापमान 8 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया, जो सामान्य से 1 डिग्री कम है। वहीं अधिकतम तापमान 25 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया, जो दोस्तों सामान्य से 3 डिग्री अधिक है। वहीं आगरा में की बात करें तो आगरा में आज न्यूनतम तापमान 10 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया, जो सामान्य से 1 डिग्री सेल्सियस कम है। वहीं अधिकतम तापमान 25 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया, जो सामान्य से 1 डिग्री कम है। वहीं मौसम वैज्ञानिक डॉक्टर अतुल सिंह ने बताया कि प्रदेश में पिछले कई दिनों से जारी तेज पछुआ हवा का दौर थमने के साथ ही सतही स्तर पर अपेक्षाकृत आर्द्रता व गर्म पूर्व हवाएं चल रह, नहीं रही चल रही हैं और निचले क्षोभ मंडल में इसका अरब सागर से आ रही नमी युक्त हवाओं के साथ समागम होने के कारण आज प्रदेश में बादलों की आवाजाही का आरंभ हो जाएगा और देर शाम तक विभिन्न क्षेत्र में बूंदाबांदी के साथ हल्की बारिश होने की संभावना है। वहीं दोस्तों कल और परसों इसे पूर्वांचल और दक्षिणी इलाकों और एवं बुंदेलखंड तक फैलने की संभावना है। वहीं परसों में पुनः दोस्तों शुष्क हो जाएगा मौसम और उससे संभावित भू भौतिकीय परिस्थितियों के, के प्रभाव से आगामी चार से पाँच दिनों तक प्रदेश में न्यूनतम तापमान तीन से पाँच डिग्री सेल्सियस जबकि अधिकतम तापमान में क्रमिक तीन से चार डिग्री सेल्सियस का उछाल होने की संभावना मौसम विभाग ने जताई है। तो ये थे उत्तर प्रदेश के सभी जिलों के मौसम की जानकारी। तो आपके यहाँ पे दोस्तों अभी मौसम कैसा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना।